नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स कुल्य वेगं खिधाम दूतं राणं प्रक्र्पाठे आदाय attent recurrence से लाँजत्क्षन सब्सक्राइबस, आदायत निय्वद्द्द्द्धान शिねve प्राण्यक्षन से भी में घृऌि क्यों यसी रничाम्याम्या startups तोब मेरे जान अभी तो वारात आई है दूला अभी आने वाला है चोड़ दो इसे अब ये नहीं भागेगी दयालो बिना शबाप के शराब ऐसे लगती है जैसे बिना चाननी के राद लाला ये राद ढलती जा रही है और चान चान नजर नहीं आया थोड़ा सबर करो ये कोई ऐसा वैसा चान नहीं ये वो चान है जिसके लिए चार चार ग्राण इंतजार कर रहे हैं हम ग्रहन नहीं है राना हम तो बादल के वो टुकड़े हैं जो चान को अपने आगोश में लेने के लिए मचल रहा है लाला शराब लोग दूसरों को कंदा देते हैं उन्हें शमशान घाट पहुचाने के लिए दुरजन ने तुम्हें कंदा दिया तुम्हें नई सिंदगी दे लेगी जहां राजासाद के फूर तुछा रहे हैं रामजादे कभी ने जा कभी ने तुझे कभी मात नहीं करूघ यह तो यहां तक लाने के लिए दुरजन को उसका इनाम देता है जो को आप नोगों को देवतार समझते हैं अरे बोग तो देवताओं को भी लगता है मरी जान राजा साथ इसके परमायकार देता हूं जोड़ी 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 मैं अपट अपट घुच्टी जानती मुझे मैरे बेटी कबला जाएं पुलिस सिर्फ रिपोर्ट लिख सकती है हाँ अगर तुम्हारी बेटी मिल गई तो तुम्हारे घर पर इतला पहुंचा दी जाएगी तुम्हारे बदन पर हमारे हाथों से जितनी भी खराशे लगी हैं उन खराशों को इन सोने की किन्डियों से ढख लेना रो मत जान मेरी हम भी तुम्हारे हुसन की पूरी कीमत देंगे थनुम्हारे यही जाएग टुम्हारे हुस्ट तुम्हारे हुसक्षर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोक दो। कर दो हाई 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 ए्र टुर इठर हाई हाई एर एपो इंग एंग ही इपोडंग हाई हाई हा इंग इसे लोगों को जिस्मानी मार से नहीं मानना चाहिए तो शरम की मार बारना चाहिए शरम की मार जाओ जाओ बड़े आटी लड़की छेड़ने इस गाउं में मर्भी हेते हैं दिन भर इन बेशर्मों को गथी पिठा कर पूरे गाउं का चकर लगाते रहना मैं पूछती हूँ तेरे बदन में बहुत चर्बी हो गई है क्या आज इससे जगड़ा कल उससे जगड़ा गाउं घर में अपनी बहादुरी दिखाने का ठेका ले रखाए क्या तुने देख रंजीर मैं साफसाफ कही देती हूँ मुझे ये दंगा फसाद बिलकुल पसंद नहीं हाँ बेटे तुम्हारी मां बिलकुल ठीक कह रही है यह लड़ाई जगड़ा दंगा फसाद इससे बुरी बातें नहीं करना चाहिए बेटे और यह वो इस लिडूर नैने है जाने देना जाने आजिक हमचै कि तरह बंड़नय के अन्धे भूल की बेटें अरजीत को बिचारी किसी परीब आने बूले की वेटी है है साथ यहां टोड़ने तोड़ दो यह हम्दों के क्पड़िए मोगा मेंено eh जब हमारे बेटे ने डूपती नाव से मुसाफिरों को बचाया था उसका ने इसे इनाम भी दिया था उस दिन तो बड़े खुछ थी नाच भी रही थी आये रुपा की माँ यह बहादूर सिपायों के खांदान का लड़का है इसे बुजदिल वाली बाते मत सिखा नहीं दूंगी अरे वह मेरी चीटी मुझे वापस करते देख रुपा देख रुपा तुझे वह पांच भी देदूगा तेरी लिए चूडिया ले आऊंगा पाय ले आऊंगा देदे मेरे भाई को पॉलिस की नौकरी मिल गई है यह जानकर दिल तो बहुत हुच हुआ है कि मेरा भाया पुलीस ऑफिसर बनेगा मगर यह आंख ही जिनको तुम्हारी जुदाई की आदत नहीं हम खारों पड़ी ए बिल्ली इन आश्यों को समझाओ के तेरा भाई पास वाले शह recipient दॉनखीjemए कान ही में पड़ेका को आपके देख ए जब मुझे उस देनका ही तो तुम अपने भाया को पलीस की वर्दी में देखा ए और मुझे उस दिनका एपनी बहन को इस व który है क्या लगए यह मेरा मैं क्राया क्या बात है आज परे खुछ निजर आ रहे हो मैं बहुत खुश हूँ मुझे पोलिसमें नौकरी मिल गई यह देखो आपॉइंट पेंड लेतर अरे यह क्या तुमने कोई रियाक्शिन नहीं दिया तुम्हें कोई खुशी नहीं हुई अची मैं तुम्हारी तरह इतनी कंसर्थ नहीं चुशी भी हज़ह दना कर सकता अचा आचा आचा यह सब विगार की बाते छोड़ू और अपना वादा कुला कैसा वादा पुल गए किया होता है कि आय था तुम्ही ने दुवादा किया तु कि जब ही गाओ वोगी तोथोगी मुझे शर्मात एक नेक दिन तो ये शर्म तोड़ने ही पड़ेगी लेकिन तुम तो भी तोड़ने के लिए कह रहे हो नहीं तोड़ोगी तो महबत का देवता नाराज हो जाएगा अचा देट अजी लू लहराई हुई जुल्फे गिरागीर तो देखो दिल क्यों न गिरफतार हो जन्जीर तो देखो फिर शाओग से कह लेना दीवाना उज्जे लोगो पहले मेरे महबूब की तस्वीर तो देखो तुम मेरी जुल्फे गिरागीर को क्यों देखते हो और मेरे पाओं की जन्जीर को क्यों देखते हो तुम तो कहते थे मेरी शकली से नफरत है तुम्हे मुझसे छुपकर मेरी तस्वीर को क्यों देखते हो छुरी से तीर से तलवार से क्या होने वाला है हमें तो इन हसीनों की नजर ने मार डाला है नजर जो उठी तो दोहा बन गई नजर जो जुकी तो हया बन गई नजर तिर्ची की तो अदा बन गई नजर फेरी ली तो कजा बन गई नजर जब उठी महरवा हो गई नजर जब मिली तो जाँ हो गई जो पल्टी तो दिल की जवा हो गई जो बदली तो एक दास्ता हो गई नजर से हमने नजर को एक दिन नजर मिलाते नजर से देखा नजर जो पहुची नजर सकुन की नजर जुकाते नजर से देखा क्या बात है दिल एक मंदिर है तुम उसकी मूर था किसी ने सच कहा तुम कितनी खूब सूरत हो तो प्यार के मोड़ पर मिल गए हो अगर प्यार के मोड़ पर मिल गए हो अगर और मिलने मिलाने का वादा करो प्यार के मोड़ पर मिल गए हो अगर आज मिलने मिलाने का वादा करो प्यार के मोड़ पर मिल गए हो अगर आज मिलने मिलने का वादा करो तुम्हारा प्यार भी जूटा तुम्हारा प्यार भी जूटा तुम्हारी जाद भी जूटी तुम्हारे होड भी जूटे तुम्हारी बाद भी जूटी कसम है सर से लेकर पाओं तक तू ऐ सनम जूटा तुम्हारा नाम जूटा तुम्हारा काम जूटा तुम्हारा मैं कदा जूटा तुम्हारा जान भी जूटा तुम्हारी रात जूटी चांद जूटा आसुमा जूटा तुम्हारे अश्क घम जूटे तुम्हारा जखमता जूटा तुम्हें पढ़ के कोई बेमरवत नहीं प्यार करने की अब हमको फुर्सत नहीं मैं तुम्हें याद करने के जिद छोड़ दूँ मैं तुम्हे याद करने की जिद छोड़ दू तुम मुझे भूल जाने का वादा करो मैं तुम्हे याद करने की जिद छोड़ दू तुम मुझे भूल जाने का वादा करो सजा दूंगा फूलों से आंगन तुम्हारा और सितारों से भर दूंगा दामन तुम्हारा चमकती रहेगी कलाई तुम्हारी खनकता रहेगा ये कंगन तुम्हारा दुलहन बना के तुम्हें अपने घर में लाओंगा फिर उसके बाद में दुनिया को भूल जाओंगा मगर तुम बेवफा हो तुम क्या जानोंगे वफादारी हम प्यार के पुजारी तुम प्यार के शिकारी सब कुछ है तुझ में लेकिन बस प्यार ही नहीं है आखें तेरी कहीं है और दिल तेरा कहीं है काकी थी रात हमने गंगा किनार गोरी दोनोंने कसम खाकर बांदी थी प्रेम डोरी मगर घम तेरी जुदाई का सेहना है सहुगा में और ये आखरी खत मेरा अब खत ना लिखूंगा में इस खत में खूने दिल है मेंदी में मिला लेना जिस रोज बनो दुलहम हातों में लगा लेना अब इसके सिवा तुमको क्या और दुन खलाना उठें मिरा जनाजा है शेहना ही तुम्हाइज तुम बजाना तरफ एठोगे वो नगमा जिगर से निकलेगा मिरा जनाजा तु मेरा लादा, हु मेरा लादा, हु मेरा लादा नजर जुकाओ, हसीनों का एहतराम करो, है मेरा नाम जवानी मुझे सलाम करो, जो हुसन चाहे तो लग जाए आग पानी में, अजी किसी हसीन को देखा भी है जवानी में शमाने आग रखी, शमाने आग रखी, सर्त का समखाने को, बाखुदा मैंने जलाया नहीं परवाने को सरे बाजार मेरे हुसन का चर्चाना करो, प्यार सच्चा है तो फिर तुम मुझे रुसवाना करो चांद उचा है बहुत, चांद का सोदा ना करो, दूर से देखुलो, जुने की तमना ना करो किसी आशिक से कोई वास्ता नहीं रखते, हम अपने घर में कोई आइना नहीं रखते जितनी बदनामिया थी, वो सब देखे ली, छोड़ दो मुझको अब तुमसे मतलब नहीं मेरे तस्वीर को फाड़ कर फेक दो मेरे तस्वीर को फाड़ कर फेक दो, हमेरा हर खत जलाने का वादा करो मेरे तस्वीर को फाड़ कर फेक दो, मेरा हर खत जलाने का वादा करो हुआ हुआ है रूपा को यहां लाकर तुमने अपना अदा काम कर दिया है अब इसके माबाब को खत्म करके अपना काम पूरा कर दो इसके बाप से पुराना हिसाब चुकाना है नई! नई! तुने अगर मेरे माबाब के तरफ आपक उठाका भी देखा तुमें तिना खूट कर दोगी! खूट खराबे करना तुम्हारा काम नहीं तुर्जन का है तुम्हारा काम है सिर्फ हमारा दिल बहलाना और तुम बहलाओगी क्या कियो तुमने मेरे साथ? मुझे चक्कर क्यों आ रहे है? तेवे, थोड़ी शर्बत मनीन की दवा मिला दिया बहुत थोड़ी सी जादा मिला देते तो सारी जिन्दगी होश में नहीं आती जयार कि दे पुमम हमारे, मुझे था टिन्दगी जाना बहल से लगे खरता फिल हली जोड़ी कि दूरर मैं क्यों आती जाम आतीं पुमने! क्योश्च्पियू क्योश्च्च्जित आज वी बोलने के खाबिल नहीं रहर कि अज़त है मैं आपर मैं इस भी शकी आजनी चुरूर यूपा कि अज़त है यूपा नहीं तो हमें एक जो ही डूपा प्रुपा हमने तुम्हारे हुसन को लूटा नहीं खरीदार तुम्हारी एक एक चीख एक आँसू की कीमत हमें सोने से चुका रहे हैं हमारा ये कीमती तुफ़ा तुम्हारी जिन्दगी को कहां से कहां ले जाएगा ये लो हुआ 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 है हुआ है फ wors हुआ है थे उसकी रव तुम्हाद trip कर दो दो अखते हैं। कि अखटे लगां रौटे लो नहीं हुट हां कर दो अखटी कि लोगां! इस दूए मुड़ मे लोगां! लोगां व पड़ां! मा! नहीं नहीं बढ़े! बज़ जाओ मा! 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 नहीं! नहीं! कौन है ये? हवालदार चंदरबान सक्सेना की बेटी है बुरी तरक हैल हो गई हुजूर ओ, I see. हवालदार इसे जीप में डालकर फॉरण फुली स्टेशन लेज़ चलो ये, सर एक, दो, एक, दो! स्कुर्ट! वेट श्रप! बेरेक्स में रिपोट करो! लेटी रहो, लेटी रहो ऐसे ही अच्छी लगती हो ठानीदार पहाद? बताने की कोई जरूरत नहीं मैं सब जानता हूँ लेकिन इसमें उनका कोई दोश नहीं तुम्हारे हुसन शबाब ने उन्हें दीवाना बना दिया होगा जैसे की मुझे यह आप क्या कह रहे हैं? आपको तो अपराधियों को हवालात में बन कर देना चाहिए लेकिन आप खोद अपराधियों जैसी बातें कर रहे हैं तुम कहो तो हम पूरे काहों को हवालात में बन कर दें तुमने अपने चांदी जैसे जिस्म के बदले सोना वसूल किया है तलाशी में सारा माल बरामत हो जाएगा ये तुम्हारा पेशा है और तुम एक जिस्म फरोश लड़की हो कमजाथ नीच और तुम एक ब्रेश्ट आफ़सर हो तुमने उन लोगों से रिश्वत खाई है इसलिए उनके हक में बोल रहे हो जाने मन अगर तुम अपने खुस्न की रिश्वत हमें दे दो हम भी तुम्हारे हक में हो जाएगे समझे जहां चार वहां पास सही क्यों है ना बोलो कुछ देख कमीने तुने मेरी इज़त पर हाथ डालकर इंसाने की मों पर तमाचा मारा है पुलीस में कमे को गाली दी है और बदनाम किया है उस खासी वर्दी को जिसे लोग रक्षा का प्रतिक समझते हैं जब रक्षक भक्षक बन जाए तो उसे मार देना चाहिए रहीजिरी झाहिए प्र KIM प्रेश प्रेश बवल यह यह अब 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 कि अज़ाए अब अब कि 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 मेरे मापाप बेहन सब हाँ बेटा पोलिस ने बहुत छानमिन की लेकिन मुझे जाना ही होगा रंजीत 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 कहां जा रहे हो जो होना था सो हो चुका नहीं मैं एक एक को भून दूगा क्या कानून को तुम अपने हाथ में लोगे फिर तुम में और उनमें क्या फर्क है तो फिर तो फिर मैं क्या करूँ गब्राओ नहीं यहां डरने की कोई बात नहीं कौन हो तुम अरे मैं तो चाचा हूँ चाचा? किसकी चाचा? सभी का वैसे मेरा नाम रहमत उल्ला है बिचारे की बदकिस्मत ही यह है कि इसका नाम किसी को पसंद ही नहीं आता यहां तक कि सरदार भी इसे चच़ई कहते हैं सरदार? जी तुम हमारे सरदार बागी मंगल सिंग की पना में हो और उन्होंने ही तुमहरी जान बचाई है क्यों बचाई उसने मेरी जान? किस लिए? बेशुमार मासूम इंसानों की खून से रंगे हुए हात उन से उसने मुझे मौत की मुझे बचाया? मैं लानत भेचती हूँ ऐसी सिंदगी पर जिसकी हर सांस पर एक डाकू के एहसान की महर लगी हुई हो जबान समाल कर बात का लड़के सरदार के खिलाब बोलने वाले फिर कभी बोलने के कामिर नहीं रहते सुवर के बच्चे महमालं के साथ की दूस से बेशाये जाता है महमाल? जिसके जिसम के रोए रोए से अंगिनित विद्वाओं और अनार्त बच्चों की बद्वाओं की आँच आ रही हो ऐसे आदमी की महमाल बनने से तो मौत का महमाल बनना ज्याद अच्छा है हम अपने महमानों की हर क्वाइश पूरी करते हैं लो ये बंदुक और मुटा तो अब जिन्दे के को लेकिन लेकिन याद रखना तुम्हारे हाथ भी इस्पेक्टर शाम लाग के खून से रंगे हुए है और उसकी विद्वा की बद्वा की आंच तुम्हारे जिसम से भी आ रही है वो चलनी जिसमें हजारों छेध हैं एक सुई पर अल्जाम लगा रही है जिसमें सिर्फ एक छेध है मैंने शामलार का खून नहीं किया बलके अपनी इज़त बचाने के लिए उसको मारा है और जिनके खून का इल्जाम हमारे सर पर है हमने भी उनका खून नहीं किया उन्हें मारा है कभी किसी की जान बचाने के लिए तो कभी किसी मासुम की इज़त शरीफ समाज के बतका लोगों मेरेन वाली रूपा सकते न इसके Ւावजूद भी तुम हम डाकों से नफ्रत करती हो क्या ज़नती हो डाकों के बारे में तुम क्या ज़नती हो ंप डाकू समाज के उन सापों का साथ कुछलता है जो समाज में जुल्म का जहर पहलाते हैं डाकू उनको सजा देता है जो जुल्म करके भी कानून के अदालत से बड़ी हो जाते है डाकू अगर एक दरोत मंका घर लूटता है तो 1000 करेभू का गर्बसता भी है। जंगर जिसका ठिकाना, पंधर जिसका विशोना और आस्मान जिसकी चट वो डाकू है बागी है, और जो ऐसा ना हो वो डाकू नहीं दूटे रहा है, डाकू जुलम ढहता नहीं जुलम का मुकाबला करता है। शुल्म का मुकाबला तो कितने ही महापुर्शों ने किया था लेकिन उन्होंने तुम्हारी तरह बंदूक नहीं उठाई थी और नहीं ऐसी वर्दी पहन कर जंगल जंगल मू छुपाते फिरे थे उनके साथ ऐसा जुम नहीं हुआ वोगा जो मंगल के साथ वह है आव मेरे साथ यह देखो यह मेरा चोटा भाई सोमनात है यह उसका वो रूप है जो भगवान ने उसे दिया था उठाओ इसे उठाओ इसे उठाओ चीख पड़ी ना यह मेरे भाई का वो रूप है जो इनसानों ने उसे दिया बलाओ अपने अमेले साथ को मुनीम जी जी सरकार यह कैसा शोर है यह नौजवान कौन है यह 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 वरे भाई सोमनाथ बीय पास ओ अच्छा तो यह बीय का शोर है यह शोर नहीं है मेले साहब यह इंसाफ की आवाज है और इस आवाज की मांग है मेरे भाई के हिसाब के वो कागत जिस पर एक एक अंगूठे के साथ हमारी एक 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 जमीन कम होती गई बेटे तुम मजा का बुरा मन ग तुम चाहो तो मैं खुद इसाफ किताब लेकर तुमारे घरा जाओंगा मंगल बेटे जी साफ तुम यह खड़े-खड़े क्या कर रहो ले जाओ अनाज की गाडिया यह तोनेम जी जी फिछले फसल का जो बाकी है वो सारा मंगल के घर पहुंचा दो अरे गंगुरा मों बं विटे ठीक हो जाएगा अगां वर्या अगर बच्छा बच्छा बाइट मैं देखता हूं बच्छा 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 दुर्जान, भी ये के सर्टिपिकट को मौत का इश्टार बना दो कर दो कि कर दो टो मौतיצने न्टार तुर्जान, ये वी तुराज दो कर दो कि आहाई का भी घुज़ी सुमनाथ अगर टो बता अभी ना मर गया तो मुझे इस दुनिया का हर आदमी तेरा कातिल नजर आएगा एरी कसम मेरी भाई मैं इस दुनिया को समचांग गाड़ परा दूगा बता बता मेरी भाई कौन थे वो अब बता नीचे आज़ा पता मेरी भाई बता पता बता ! शओड! सुगा, मेरे मादा! मास्टर अख़ाए इस पर क्या लिखा है मास्टर जी बेटा मंगल तू और इतनी राद गए बेटा बेटा तू कुछ उल्टे सीज़ा तो करके नहीं आया इस पर क्या लिखा है मास्टर इस पर तो लिखा है एमेले नमस्कार नमस्कार ये लो ये लो तुम भी लो लो भई मंगल उसके बाद हल चलाने वाले ये हातों ने बंदूक उठा ली और सबसे पहले उस बंदूक से उस सीधे साधे किसान मंगल को मारा ताकि ये डाकु मंगल सिंग जनम ले सके जहां तुमने किसान मंगल को मारा वहां एक कतल और कर दो जिस रूपा ने तुम पर इल्जाम लगाया उसे मार दो ताकि एक दूसरी रूपा जनम ले सके मुझे बंदूक चलाना सिखा दो मंगल पालेगान जी सर्गार मेरी पुरानी बंदूक लाओ दांस क्या दिखा दे हो उस वर के बच्चों तुम लोग क्या मा के पेश से बंदूक लेके पज़ा हो एते उठाओ लाओ बंदूक पाकड़ाओ मुझे नहीं बंदूक दोनों हाथ से ठीक से पकड़ो अब दबाओ गोड़ा लो बंदूक और एक पल के लिए सोचो यह तस्वेरे नहीं चार कुत्ते हैं पेश से कोशी सकराओ ओूप मुझे नहीं चार कुते हैं ज्बाओ लाओ कड़ो purity कुते हैं कि अरिया चाचा अकला राम सिंग क्या हुआ सब्सक्राइब क्या हुआ गजब हो गया भाई यह देखो ऐसे लगता है चाचा जैसे जंगल की हिर्णी ने शेर्णी की खाल पेहन ली हो खाली नहीं पहनी सीने में शेर्णी का दिल भी रख लिया है अब इस शेर्णी को शिकार की जरूरत है मुझे सुनार के पास ली चलो मंगल शिकार और सुनार के पास इन सोने की गिनियों से चार सोने की गोलियां बना दो सोने की गोलियां हाँ और उन पर चार भेडियों के नाम लिखते ना चार भेडियों के हाँ और चार भेडियों तुम्हारे जाने पहचाने हैं कि नाम सुनोगे तो चौंग जोगे राजा राना लाला और ठेकेदार क्यों समझ गया ठाकुर समझ गया आज के बाद फिर उन्हें मैं कभी नहीं पहचान हूगा आश शाबाश ये लो तुमारी मजूरी जी और गोलिया कल शाम तक हमारे अड़े पहुंचा देना ठीक है पहुंच जाएगी चलो करती है और गोगह पहुंचा ऑ्या प्हुंचा थी पहुंचा थी और प्हुंचा तरहा प्हुंचा पहुंचा अएभावावाण जुल्म के माथे पर तू मौत का पसीना है आज के बाद तू रूपा नहीं हसीना है डाकू हसीना जिंदाबाद अब रासम के मताबक तुम्हें इस तिलक की कीमत अदा करने होगी कीमत हाँ सीना जो भी इंसान डाकूं की जिंदगी का पहला कदम उठाता है उसे एक दिन के लिए गिरों का सरदार बनाया जाता है उसकी रहबरी में डाका डाला जाता है और उस डाकेती की काम्यावी उसका इम्तहान होता है इस तुफ़े के साथ साथ एक खुशखबरी भी लाया हूँ राजा परताफ सिंग ने अपने बेश कीमती हीरो नटराज की अनमोल मूर्ती का सौदा कर लिया है सुबह होते ही खजाना रवाना कर दिया जाएगा सुबह तब होगी कल्ला जब सूरज निकलेगा और सूरज तब निकलेगा जब नटराज की मूर्ती सरदार मंगल सिंग के हाथों में होगी और च को कि अनच चया और मूर्ग लगना जब सक प्रभांएखओत rubbish औरो और हमुआ है कर दो कि लगवाली करो जाए दार्टी सब्सक्राइब कर दो कर दो कर दो पिना सवार के खोड़े चलो कर दो कर दो करि कर दो कर दो टेर्ट लुझां, लुप साहीं। कि फिर दिगा जिए जुटके एंच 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 टुझ कि एंच कि एंच एंच हंच और बोखे दोड़ों Sam सावाज असीना आज तुमने एक नया जनम लिया है हम डाकों के बिरादर का वो रसम पूरा किया है जिसके बगाएर किसी भी डाकों को एक बागी का खिताब नहीं मिलता सरदार मैंने तुम्हारी गिरोह की रसम पूरी कर दी तिलक की कीमत अदा कर दी अब मेरे सामने एक ही मकसद है मां जिस मकसद के लिए मैंने अपनी जिंदगी दाहों पर लगा दी मुझे आशिरवाद दो कि मैं उस मकसद में कामियाब हूँ नजरला की राजा तोर बंगले पर नजरला गिरा तोर बंगले पर नजरला गिरा रुक क्यों गए मैं तेरी अमावस की रात में पूनम का चान निकालने आए हूं उस दिन तुम मुझे बेहोशी के हालत में लाए थे आज अगर मैं होशो हवास में खुद तुम्हारे पास आए हूं तो तुम्हारे होश क्यों उड़ गए हसीना बोल टाकू हसीना तुम जिन्दा हो रुपा नहीं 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 मेरे सीने पर चार सोनी की गोलियां लटक रही है इन में से एक गोली पर तेरा नाम लिखा है निकाल अपने नाम की गोली निकाल कुप्ते यह वही जिसन है जिसे चुने की तमना में तुम वैशी दरिना बन गया था यह वही सीना है जिस पे उस दिन तेरा हाथ भेड़िये की पंजे की तरह लपका था निकाल प्रूजरिन वह इना मैंशेन प्रूझ र 예द प्रूँ भंप प्ली पोजे आndर कि देर प्ली यह जिता questi है वह जिता यह जितान हो जुँदर में से एक आ़णेशा़ है इसी सोने की तीन गोलिया मेरे पास हैं और उन पर तीन वहिशियों के नाम लिखे हुए हैं इसी तरह एकिक करके आपके सामने आते जाएंगे राजा साहब दुनिया की तवारिख में ऐसा आजीब और गरीब केस नहीं हुआ कि कातिल किसी को मानने के लिए सोने की गोलिया बनवाए और उस पर मक्तूल का नाम लिखे दैलो आप दास्तान के लंबाई कोई नापते रहेंगे या मुझरिम को भी पकड़ेंगे बाग कर जाएगा कहां आज तक कोई भी मुझरिम पुलिस के हाथों बच नहीं सका और नहीं बच सकेगा एक बात याद रखना इंस्पेक्टर मरने वाला हमारा खास दोस्ता जब तक उसका कातिल फांसी के तखते पर नहीं लटकेगा हम चैन से नहीं बैठेंगे कर दो कर दो है कि यह तो डाकू बशीरा यह तो डाकू बशीरा यह तो डाकू बशीरा है बहुत खतर नाख है वाप रे आओ आओ रंजीत बैठो वेल डन मैं बशीरा जैसे खतरनाक डाकू को जिन्दा गिरफदार करके यह तुमने सावित कर दिया है कि पोलिस की हिम्मत और होसला काविले दाद है अब सोस कि मैं तुम्हें तुम्हारे गाउं सरकल इंस्पेटर के हैसेट से ट्रांसपर नहीं कर सकता क्योंकि आल्डेडी उस पोस्ट पे इंस्पेटर रेगे है और उसकी ख्वाइश है कि वह डाकू हसीना को जिन्दा गिरफदार करें सर टाकू और डगेथी का मेरी जिंदी किसी गहरा तालुक है मेरे माबाप मेरी बहन टाकू की गुलियों को शिकार हुए टाकू मेरे दिल का जखाने सर जब मुझे चैन से सोने नहीं देता सर एक डाकू हसीने तो क्या मैं इस धरती से सारे डाकों को नाम निशान मीटा देना चाता हूं तुम ये काम कर सकते हो इसके बावजी भी आप मुझे इस इलाके में कांसर नहीं कर सकते सरक्यल इंस्पेक्टर के हैस्यस से नहीं एसपी बन कर जा सकते हो मैं मैं को समझा नहीं सर तुम्हारा प्रमोशन हो गया है अब तुम एसपी हो तुम्हाराइशन्स थांक्यू सर्थ देखते क्या हो जल जल अपने गाउन जाने के तरियारी करो थेंक्यू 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 वरी मत्सर्थ ऐसी का जारेश भी साहब थेंक्यू बोलिये वूब पापा हुआ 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 है जलने लगी जवानी आग पे डालो पानी जन्न हे गुरा रंग जन्न जलने की ये उमर गोरी ओ जलने की ये उमर गोरी अरे आग से खेल दिवानी आग से खेल दिवानी मत कर पानी पानी जलने की ये उमर गोरी ओ जलने की ये उमर गोरी अरे बड़ की ये ये लोरी झालो भालो पानी जन्न जलने की ये ये खेल्ग हुआ है पानी ये जलने की ये जलने की ये वे लुआ है खब तक मेरा ये मिनी परसुदा खब भी सिरे आम परसुदा किस्वाग को खळना पर दे चरसर पैदे बर चाणी अंग जन्य ही गोरा रंद जन्य जलने लगी जवानी आप पिडायो पानी जलने है गोरा रंग जलने जलने हो गोरा रंग जलने जलने हो गोरा रंग जलने मन जलने दे अरे शोलने तब कर सोना खाये शोलने तब कर सोना निक देगा और भिरानी जलने की ये उमर गोरी अरे आग से खेल दिवानी मतर पानी पानी जलने की ये उमर गोरी हरंग जलने ही गोरा रंग जलने जलने की ये पार्व जलने प्सक्राव जलने जलने की जलने हुआ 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 है हुआ हुआ है पंचोला गाओं के ठाकरों मैं डाकू हसीना बोल रही हुआ है मेरे पांच गिनने तक मुझे पांच लाख रुपए चाहिए नड़ी या जेवर अगर मुझे पांच से आगे गिनना पड़ा तो वो तुम लोगों को बहुत महेंगा पड़ेगा मैं इस गाओं की किसी दिछा कुरायन को मांग में सिंदूर भरने की काविद नहीं छोओंगी और तुम्हारी ओलाद भूके जानवरों की खुराक बनने के लिए आसपास के जंगलों में पड़ी होगी एक दो तीन चार पांच जग्दा जग्दा पांच पांच अब पुलीस वाले ही आकर खोलेंगे पांच पांच दो इंशाकरों को आप इन्हे पुलीस वाले ही आकर खोलेंगे पांच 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 अरे काका क्या बात करते हो मांगने वालों की जोनिया तंग हो सकती है हसीना का खजाना कभी खाली ने हो सकता जाओ जाओ वो दानी देवी चरुरत मंदों की रा देख रही है जाओ वाहरी दुनिया यह डाकू और वो साहुकार चल वेटे अबे ओ हरिया वो जो तु लाला चुनी लाल के बाड़े से भैंसिक हो लाया था इसे देवे तूद बेचकर भुजारा कर लेगा लेकिन हसीना अच्छा अच्छा ठीक है जुक जुक जीओ मां चुक चुक जीओ तू क्यों मुह तारे खड़ी है काकी चंदा की शादी है ना तू चिंता क्यों करती है जैसे चंदा तेरी बेटी वैसी मैं ले काकी मेरी बहन की शादी ऐसे धूमधाम से करना कि दुनिया देखती रह जाया हसीना मुरली को क्या दोगी जाबेर सिंग ने इसकी जबान काटी थी ना रूपा के डाकू हसीना बनने से पहले वो मर गया अगर वो जिंदा होता तो मैं उसकी जबान काटकर इसको दीती खेर अब उस साले जाबेर सिंग की जमीन ये जो देगा घबरा मत मुरली काववालों से कह देना जमीन हसीना ने दी है आदमी तो आदमी हसीना का नाम सुनकर जानवर भी तुम्हारे खेट में घुचने की हम्मत नहीं करेगा ठैर खेट जोतेगा कैसे यह ले हसीना सर्दार ने दो तौफे भेज़ें यह वो कुटें जिन्होंने हवस के भूके भ्रेडों के हवाले करने के लिए कमला को उठाने में दुर्जन की मदद की थी तो आप हैं वो नेक व्यापारी जो शरीफ वरिंदों को जिन्दा मास सप्लाई करते हैं हसीना कुछ जूट से सकनाफरत है हसीना साप को माफ कर सकती है लेकिन अपने पाप छुपाने वाले मकार को कभी माफ नहीं कर सकती जगा कता कि ह्वा जोजोजों क epsilon की संइब भty दोति कन ली टी हमे जब मैं आंतरी टेListenदा Dude रतंगा कि तूँ आगी तूँ वह देड़ कर दे लिसकी आरद गार दर्जन न न हो बचा जो आजा आजा पूर मेरी मां के पास ने चलो मेरी मां के पास ले चलेंगे लेकिन जब तक तुम्हारी मां नहीं है ने तुम हमारे साथ रहना हसीना हमें फॉरन यह चला चाहिए जाम रस्दाइ मंगल मैं तुम्हारी लेक प्यारा सा तोफा लाई है इन पत्थरों में फूल की कमी थी तो मैंने पूरी कर दी पत्थरों में फूल नहीं किला करते हैं सीना इस बच्ची को जहां से लाई हो वहीं छोड़ाओ क्या हां जहां आटो पहरवातावन गोलियों से गुंचता हो वहां नोरिया नहीं बनब सकती है यह तुम कह रहे हो मंगल तुम हां मैं हम डाकूं का ज़स्बास से कोई रिष्टा नहीं डाकू पुलिस के गोलियों से कम ज़स्बास के हाथों जारा मारे जाते हैं कल यह बच् किसी आनात आशम छोड़ाओ तुमने इसे अनात आशम छोड़ने को कहा तुम नहीं इसे छोड़ाओ अंकल मुझे जल्दी से जल्दी आशे ले चलो नहीं तो आशीना अंटी кт долएगी चलो चलो क्या मुझे गोद में उठाओ कोद में और क्या मैं पैदल चल के जा सकती हूं मैं इतनी चोटी हूं हम एले एई तेरा नाम क्या बहुत सारे नाम है मुझे राणी बेटी कहते हैं मेरी मा मुझे मुन्नी कहती है और मेरी मामा मुझे चुडेल कहते हैं तेरा मामा जरूर कोई बदमाश आदमी होगा हाँ वो मेरी मा को बहुत रुलाते हैं तुम मुझे किस नाम से पुकारोगे मैं तो जग उडिक होंगा तो हसते क्यों हस नहीं तो क्या करूँ तुम तो बुद्धु हो तुम मुझे का बुलाओगे तुम तो मुझे आनाताश्रम चौनने जा रहे हो ना क्या हुआ चीक है क्यों तुम इतने बड़े हो लेकिन इतना भी नहीं जानते चोटे बच्चों को कैसे उठाते हैं में तो सांसी रुख गई थी एकदम आच्छा आच्छा काम करता हो मैं तुझे अपने कंदे पर उठा लेता हो अब ठीक है हाँ मेरे डारी भी मुझे ऐसे कंदे पर बिटाया करते थे चल एक बात पूछू आप पूछ मेरे डारी बोलते थे दाखु लोग बच्चों को आस्मान में उचाल कर उनको गोली मार देते हैं क्या है ये सच है वो मुझे ने मालूम मैंने तो तुझे अपने कंदे पर बिटाया है ना हाँ तुम तो बहुत अच्छे हो ज़रा मेरी तरफ देखो क्या एक बात पुछू अब क्या है अनाथ क्या होता है वो और अनाथ वो जिसका कोई नहीं होता है साथ मैं अनाथ ठोड़ी हूँ मेरे तो साब है मा है हसीना अन्पी है और कौन और बताओं अहां बता और तुम कि अच्छे को अच्छे को अच्छे को अच्छे को लेकर आ रहे हैं कि अच्छे को अच्छे करें नाथ इसा बुक लेगे एकाना के लाओ ऐना आ बहुत बेटर आज तुने सरवार को मात दे दी तुम आदमी हो बबुल के पेट, सारे मुपे कांटे ही कांटे है अरे बेटे, पचीज साल से इन कांटो को पाला है अब इस नने से फुल के लिए इन कांटो को कुर्बान कर देंगे और बेटा, अगर मैं दाली मुनवाओंगा, तो पकड़ा जाओंगा अरे फुल के लिए तो पकड़े जाए तो भी चलेगा गुद्डी, क्या बात है विथी? मैं, मैं आ नीचे सोजाओं, मुझे वाहां बहुत दल लग रहा है नीचे क्यों? तु यहां आकर सोजा, मेरे पास, चल अब आँखी बंद कर ले और अच्छी बच्ची की तरह सोजा अच्छा लग रहा है ना? बहुत अच्छा, तुम मेरी मा की तरह ही सुलाती हो एक बात पूछू, गुशा तो नहीं करोगी? नहीं तो, पूछो मैं तुम्हें चोटी मा का हूँ क्यों? बस यूँ ही, मा के बिना कभी सोईन नहीं न, इसलिए एक बार सुनकर तो देखो, मा के कर पुकारूंगी, तो शाद तुम्हें भी नीन्द आ जाएगी साच, तु पुकारो मा, शोटी मा कुटी, इसलिए बच्ची में आपकारो गुद मौर्णिंग सर्थ, गुद मौर्णिंग इंस्पेक्टर, इसलिए इसलिए आपकी काभियत की तरीफ और कानियां मैं ट्रेनिंग सेंडर से सुनते आ रहा हूं ओ थैंकिव सर्थ, मैं कर दुटी जाइन कर रहा हूं सबसे पहला काम यह है कि पुरे गाओं में यह पोस्टेज लगवादी और हाँ वो टाकु हसीना की फाइल मेरे कॉर्डिस मिच्वादी यह सर यह विटियारानी के नहाने का पानी तयार हो गया यह क्या इतना पानी क्यों जमा कर रहे हो बहुंदी ने नहाने के खुवाई जाहिए की तो सम्में होड लगए कि गुड़ी मेरी बालडी से नहाएगी आखिर फैसला यह हुआ कि हर आदमी अपने हिस्से का पानी इस टब मे बातरूम का है बातरूम यह बातरूम का है बातरूम चरदार कभी जरूती नहीं पड़ी तो बना ही नहीं लेकिन भाई अब तो जरूत पड़ गई तो बातरूम भी बन जाएगा चरदार पाले ये बातरूम क्या होता रहे अरे बेवकूफ गुसल खाने को कहते हैं गुसल खाना है आप आप मुझ बन गया जो तुझे यहां तक ले आया बेलगान तो पुलिस हो गई यह सड़दार एक नया इस्पी आया है जिसने शहर के चप्पे चप्पे पर पॉस्टर लगा दिये यह देखो अजीना इस्पी ने तुम्हें जिन्दा गिरफ्तार करवाने का इनाम पांच हजार से बढ़ाकर पच्चास हजार कर दिया है यह एस्पी तो कोई अपना लगता है जिसने कानून के बाजार में मेरा भाव बढ़ा कर मुझे इज़त बक्षी एक खबर और है उसने डाको असीना को जिन्दा गिरफ्तार करने की कसम खाई है किसी माने ऐसा लाल पैदा नहीं किया जो हसीना सो जिन्दा के रफ्तार कर सके क्या नाम है उसका रंजीत सक्सेना कि समसिंग आया जी समसिंग आसब काड़ी में समान बड़ा समान लेओं जी सब सब क्या बात है मुझे दोचार घंटों के लिए छुटी चाहिए क्यों आज राखी कैठ योहाँ रहा है ना आज मुझे अपनी बहन के घर राखी बंदवाने जाना है तो मैं जाओ साब? चाओ, अच्छाओ राखी, यह राखी यहां कुन लाए है? अरे राम सेख? यह राखी मैं लाए हूँ भाईया तुम, तुम जिन्दा हो, मुझे यकिन नहीं आ रहा है कि मेरी बहन हाँ, बहन भाई के लिए जिन्दा है इतने दिनों तुम कहा थी? आज कोई सवाल नहीं भाईया क्या ये कमखुशी की बात है कि तुम्हारी बहन मिल गई? और वो भी राखी के इस पावन प्योहार के दिन लाओ, हाथ लाओ, राखी बन वालो इस तरह नहीं, मुझे भी अपने एक फर्स पूला करना है ठेरो एक निट आज के दिन तो भाई बहन की रक्षा की शपत लेता है आज कोई बहन किसी भाई से भला कैसे डर सकती है लेकिन अपने भाईया को पुलीस की वर्दी में देखकर मेरा मन फूल की तरह हलका हो गया तुम जानती हो रूपा, जब पहली बार मैंने ये वर्दी पहनी तो मेरे दिल में यही तमन्ना थी, कि सबसे पहले तुम्हें दिखाओ लेकिन जब वहाँ पर तुम्हारी मौद की खाबर मिली तो ये वर्दी मेरे जिसंपर बूच ही बन गई जब मेरे वर्दी देखोगे भाईया, तो सिंदगी तुम पर बूच बन जाएगी क्या? कुछ नहीं भाईया, राखी बन वालो ये लो ये कंगन लाया हूँ तुम्हारी लिशेर से, पहन लो जिन हाथों के लिए कंगन लाये हूँ अगर उन्हीं हाथों में हदकड़ियां पहनानी पड़ गई तो अरे, ये तुम क्या कह रही हो, तुम्हें हदकड़ी की बनाऊँगा? मेरी सर पर मेरी सर पर थानेदार के खून का इल्जाम जो है ये सब जूटे बकवास है, तुम निर्दोशों ये मिसाबित कर दूगा हाँ, जहां तक हदकड़ी पिनाने का सवाल है, वो मैं डाकू हसीना को पहनाऊँगा जिसके नाम का आतंक सौ सो कोस तक फ्हला हुआ है रूपा, अब तो सिर्फ दो ही तमनाई बागी है एक तो तुमारे हाथ पिले कर दू, और दूसरी उस डाकू हसीना को जिन्दा ग्रिफतार करो साब, आपने जो डाकू हसीना की फाइल मंगवाई थी, वो यही है, मैं अभी आया है, रूपा खीक है, तुम जाओ रूपा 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 कहा चली गई लूपैर अर्म खोरो, बहादाना बनाते हैो, आपने बापके सामने अगर ख्ते के सामने हड्डी डालो तो वह वह अपने घर के दर्वादे का पहरा देता है मैं तो तुमें गोश्त चलाता हूँ, गोश्त मथा एक लोडिया इनिक रोडां के वहाने कोई गलती करें हमारे पेटो मरोड उठ रहे थे कम गात कर गय थे वापस आया थो वाग चुकी थी क्या कहाber मरोड तुम्हारे पेट नियुकें और मेश कर दूं नै-चृव सोली किसे में नहीं जर्दाट फॉलाट सिंग्ग फुकुम जर्दाट इस खुरीले को भावी शुडिया को लाने का इनाम दो और फिर अपने फोलादी हाथों से इसकी दोनों आके फोर दो क्योंके इस साले ने हमारा आटका पेखिए नहीं सर्दार नहीं आपको आपकी इस सरण में आ रहे थे आपको ढूटे ढूटे हमारे पेरों में ठाने पड़ गए इस समय में नदी पेखिए रहा हुआ था कि हमको टैटी वी नजर आई आपकी सेवा के लिए इसे में उठा लाया इसको गुरुद अच्छी नहीं समत कर्सो भी कार कर लो सर्दार ये ठीक कहता है सर्दार हमारे गाउं का आदमी है और भरों से मंद है एकर गारंटी हम लेवत है ठीक है तो इसको कह दो कि सारी उमर अपना मू न दोए इसके लिए यही गरंटी काफी है याला अंकल जी उठो नहीं बैटा अभी कंबल ओड़के पड़ा हूं पसीन आना शुरू हो गया है खुलके पसीन आ जाएगा तो बुखर भाग जाएगा अगर कंबल ओने से भुका आजाता तो डॉक्टरों के दुकानों पर दवाई नहीं कंबल भिक्ते ये लो तोल्सी वाला दूची लो अच्छा बैटा, अच्छा एल्ला, जीति रो बैटा, जीति रो या इल्ला ये फरिष्टा तुने हम शैतानों में कहां से भेज़ती है अब मूलक का है क्या बैटे हो ये लो हल्दिवारा लेप लगा लो छोटा सा तो जखम में बेटी इलाज ना करने से छोटा जखम बड़ा बन जाता है इतने बड़े डाकू बने फिरते हो ये भी नहीं स बेटी ये हार सलामत रहना चाहिए बांद दे पट्टी बांद दे बेटी बांद दे अरे भाई नव्वे ये दो घंटे से साबून लगा के बिठाल दिया है अब जल्दी से मूड़ दे अरे भाईया मैं तो जिंदगी भर से दाड़ी बना रहा हूं ये पहली बार जंगल काड रहा हूं पताया नहीं चलता कि दाड़ी कापे खतम होती है और चैरा काव से शुरू होता है कि अच्छार हसी ना रही है तुम सब चोरूं की तरह मूँ चुपाई क्यूं खड़े हो चोटी मा एक मिनिट एक साथ पीछे हैं मुड़ अरे ये क्या शकले बना रखी हैं तुम सब लोगों ने हम जब भी छोटी बिट्या को प्यार करते हैं वो कहती है दाड़ी चुपती है तो बास भी आती होगी साब उन लगा के सुका रहे थे मुन्नी मुन्नी मा पेटी मेरी बेटी मेरी मुन्नी असीना ये तारा है गुड़ी की मा उस दिन दुझा ची तो बच दिकली पर जब अपने पती के खोरा और बेटी के खोरे के रिपोर्ट लिखवाने पोली स्टेशन गई बेहन हम तुम्हारा पती तो वापस नहीं ला सकते लेकिन तुम्हारा सुहाग चीनने वाला और तुम्हारी इज़त लूटने वाला तोनों इस दुन्या में जिंदा नहीं रहेंगे चोटी मा जहां इतना उपकार किया है बेहन एक छोटी सी भीक और देदो कुटी मेरी छोली में देदो ये क्या कह रहे हो बेहन कुटी तुम्हारी बेटी है तुम इसकी मा हो मैं तो मुन्नी की मा थी कुटी की मा तो तुम हो जाओ बेटी अपनी मा के साथ नहीं जाओंगी नहीं जाओंगी नहीं जाओंगी मैं अपनी चोटी मा को चोटी कहीं नहीं जाओंगी बेटी इस मुश्किल का हल में निकालता है हम सब वोट डारेंगे अगर ज्यादा होट तुमारी चोटी मा की तरफ हुए तो इसके साथ रहना और ज्यादा होट तुम आपना आपना वोट दो, गुड़ी छोटी मा के पास रहे या बड़ी मा के पास बड़ी मा के साथ, बड़ी मा के साथ, बड़ी मा के साथ, बड़ी मा के साथ, बेटी, बड़ी मा के साथ नहीं, तुम सब दाको हो, जोर हो, लुटे रहो, तूटे हो, I hate you, I hate you, I hate you चलो मा, मुझे जल्दी से ले चलो, मैं चोटी मा के बाद नहीं रहूँगी, नहीं रहूँगी, नहीं रहूँगी, बद अच्छा बेन, हरी आओ, इने पहुंचा दो अबे ओ, चतुर सेंग, सुना है, इस जंगल में एक अवल वस्त रहीन, वन पर ही रहती है, तुमने तो उसे देखा भी है, हाँ साथ, जाड़े के मौसम में अक्षर घुमा करती है, अरे चतुर सेंग, तीन साल हो गए मुझे जंगल की रखवाली करते हुए, मुझे तो वो वन परी किसी भी मौसम में दिखाई नहीं थी, भाई चतुर सेंग, मेरा तो काम बन गया, तुम दोनों यहाँ बैठो, मैं अभी आता हूँ सबना, मेरी बहन भाईया, किस कराम सादेले तिरी यालक की, कर लाया तुझे याद, मैं लायू रूपा नहीं हसीना बोल कुटे, कल की भोली भाली रूपा, आज पूरे देश और सारी पुलीस फॉर्स की जबान पर चड़ा हुआ नाम, टाकू हसीना मेरी बहन को यहां क्यों लाया गया शिकारी अपने शिकार को दाना क्यों डालता है लेकिन यह मेरी बहन है हाँ, तेरी बहन है, इसलिए तो इसकी यह सत लूट नहीं सका इसे देखती है, तेरी जिसम की हावस थंडी पड़ गई जरा अपनी बहन की चहरे को गोर से दे क्या इसके चहरे पर तुझे नमक नजर नहीं आता भगवान के लिए, मेरी बहन के लिए ऐसे नंगे लवज इस्तिमाल मत करो मैं तुम्हारा गुनेकार हूँ, मुझे सजा दो, मेरे गुनाहों की सजा मेरी बहन को मत दो मैं अतनी जलील नहीं के तुझ जैसे कमीने के पाप की सजा एक मासूम लड़की को दूँ यह सब तुम मैंने इसलिए किया है, कि मरने से पहले तुझे इस बाप का एहसाथ हो जाए कि हर लड़की की इज़त उतनी ही कीमती है, जितनी तेरी बहन की इज़त हो इसे सही सलामत घर पहुंचा दिया जाएगा हरिया, इसे इसके गां तक पहुंचा दो तू कहां भाग रहा है खुझे, वक्त तेरी मौत के हुकम नामे पर दसकत कर चुका है याद है ठेकेदार के सीने पर एक सोने की गोली मिली थी ऐसे ही तीन गोलिया मेरे गले में लटक रही हैं जिन पर तीन नाम लिखे हैं राजा का, लाला का और तेरा जो आगे बढ़ और निकाल अपने नाम की गोली यह वही जिसन है जिसे तुने अपने हाथों से इंच इंच ना बादा मेरी आबरू का गिरेबान चाक चाक करने वाला हाथ आज काम क्यों रहा है मेरी सीने तक क्यों नहीं पहुंचता निकाल नहीं बहुंचता नहीं बहुता सकती उस देवी ने मेरे ममता पर भरोसा किया मेरी आखों पर पट्टी तक नहीं बांदी यह काम नहीं कर सकती तुम करोगी तरह जरूर करोगी मा मुन्नी अपनी ममता की खातिर इस मासूम बच्ची की जिंदगी की खातिर में आअ अपनी के खातिर मे! मो अप्समा प्समा प्सक्तप प्सक्तपक का शप्स्षणी क्राइधने अप्स तक अप्सक्तपक भरेविए गुट्टी, क्या बात है बीटा, गुट्टी, क्या हुआ तुझे, तु बोलती क्यों नहीं? हम, आप आये मेरे साथ, कुद्रत का करिश्म ही अब गुड्डी की आवाज वापस ला सकता है, वरना डॉक्टरी एलाज कोई नहीं, हरिया, गुट्टी, मेरी बच्ची, अब मैं नहीं रोंगी, जब तक तेरी आवाज वापस नहीं आएगी, मैं नहीं रोंगी, मैं नहीं रोंगी, मेरी बच्ची, प्रामिस, पाले हमारी चिठी के लेक्टर साहब तो पहुंच गई, वो तो पहुंच गई, लेकिन पुलिस को चिठी लिखके ललकारना, और फिर डाका डालना, ये कैदानिशमन्दी है, पाले, हसीना पीछे से वार कभी नहीं करती, उसने जब से ये वर्दी पहनी है, तब से सिर्फ दुश्मन का सीना ही चीरा है, पीछ नहीं, तुम दुनिया के हर ताकत का मुका बला कर सकती हो, लेकिन तलवार के उस धार को नहीं कर सकती हो, जिसमें तुमारे अपने ही खून की चमक है, मंगर, मेरा काम है दुश्मन का खात्मा करना, और रंजीत का काम है मुझे गिरफतार करना, अगर इस धर्मियुद में भाई के फर्स की गोली ने बेहन के सीने को ना भी पहचाना, तो भी मुझे दुख नहीं होगा, बलके मुझे नास होगा, कि मैं हवलदार चंद्रभान सक्सेना की बेची हूँ, और स्पी रंजीत सक्सेना की बेहन, कमान, कमान, चलो, जल्दी चलो, आगे बड़ो, कमान, मूव, मूव, सर्प, हमने गाउं को चारो तरफ से केर लिया है, इंसान तो क्या परिंदे भी पर नहीं मार सकेंगे, लेकिन बोलो ना तो इंसान हैं, ना परिंदे हैं, तरिंदे हैं, तरिंदे हैं, आप कि कर न करे सार्प, कशकर मुझे नहीं बलके कालेटर 사ब को है हशीन और आफम नहीं जाब आप हशीना को नहीं जानते इसमी साब हशीना तो हसीना डाकोमान संग पूलिस को ललका नहीं काला है आप आफिस आईए विज्टर रेगे सर्गाइब में किसी काम से रामपूर पूलिस टेशन जारा खत्रा है उन सरकारी रूपयों को जो खजाने में पड़े हुए है आप उनकी रख्षा कीजिए इस भी साहब का भी कमाल है इतनी पुलिस लाने ही ज़्या ज़रूरत थी इंस्पेक्टर खान रामपुर पुलिस टेशन है तो खेलो सबको पाक को पीजिए बादन टो ये बादन टेक्ट वी उनकी बादन टेक्तो चेलो फे लग जफवार वे जबल्या जब वे टेशना वे जबल्या ज़ल्या जबल्या साहँ है इंस पसली्पाव इंस वाराई्ड़ भादने लुब वे पार बुआर प्रश एज कर दिना फोड़ा अजिए झाला फ wow लाग आधा लुट्रीन प्रंस लाग लुक नुट। अजीना हसीना एसमिस आपा रहे हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करता है प्रोप्चा ऑची ना? जब मेरी वर्दी देखोगे भाईया, तो जिन्दकी तुम पर बूच बन जाएगी बदला रात बदली, सितारे बदल गए बदली अदाए और इशारे बदल गए चेरे बदल गए कही सूरत बदल गई नजले बदल गई तो नजारे बदल गए धिल बदले पीर बदले निशाना बदल गया दुनिया के रंग बदले पसाना बदल गया लेकिन तेरी बदल नहीं बदली हरे कुछ ही तू जो बदल गई तो जमाना बदल गया सोचना क्या उस घरी का जो गई जो गई जो गई तू पहले क्या थी और अब क्या हो गई तू पहले क्या थी और अब क्या हो गई तू पहले क्या थी और अब क्या हो गई कल लुटते थे तुझ को लुटे रे चारों कर पूथे गम के अंधेरे हर एक नजर एक मीती चुरी थी हर आदमी की नियत बुरी थी जो लुटते थे रूपों का सोना पढ़ने लगा जब लाज पे गाका तो बनके उठी एक धमा का कल तक थी तू एक भरनी जैसी आज लगे तू शेरनी जैसी खूब ये तूने बदला है चोला कल तक तिश जुनम आज है शुहूला काप उठा हर साथ दिल कमीना रूपबली जैब ढटा को हसी ना तू पहले क्या थी और अब क्या हो गई तू पहले क्या थी और अब क्या हो गई तू पहले क्या थी और अब क्या हो गई तेरा निशाना सच्चा निशाना करता है तुझे से सारा जमाना शेरों के जैसा तेरा जिगर है बिजली के जैसी तेरी नजर है मर्दों से धूने हक अपना छीना चर्चे हैं तेरे घर घर हसीना क्या इसका रोना जो खो चुका है वो अब ना होगा जो हो चुका है प्यार मंता की तस्वीर है तू जाने कितनों की तकदीर है तू नाम सुल कर तेरा एह थीना पुचली भूलन को आया पदीला पदीले रे तू पहले क्या थी और अब क्या हो गई तू तू पहले क्या थी और अब क्या हो गई तू तकदीर ने मुझे एक अजीब मोड पलाकर खड़ा कर दिया है पीछे पीछे हड़ता हूं तो फर्स परांच आती है और अगर आगे बढ़ता हूं तो उसने एक अचाल जगरता है मुझे अचि अग्ड़ तूड़ नहीं हो अच्छाया नुघर सकते गौले क्या करओ है रूपा ने अगर काटे बॉए हैं तो उसी फूल कैसे दे सकता हूं यह क्यों आगे में और नहीं च्ट्सकती में विगाओ आरह कि कुमwesti से ह्यानकिane मेरी यार पर जशन मना रही है मेरे जख्मों पर नमक छिलक रही है दिखाओ तुझे जशन कैसे मनाया जाता है दिखाओ मानने वर दुर्जन सिंग जी जयालू एक बात बताई यह रंजीत रूपा को गिर्फतार क्यों नहीं कर सका क्योंकि वह उसका भाई है बिल्कुल ठीक जब भाई को रिष्टे का खयाल है तो बैन को भी होगा पहलिये मत बुझाओ राजा साहब मोटी बुधी का आदमी हूँ मोटी बात बताओ गोली अब भी तुम रूपा पर चलाओगे दुर्जन लेकिन बंदूख अपने कंदे पर रकर नहीं बल्कि उसकी होने वाली भाबी चाया की कंदे पर रकर इस नाजुक रिष्टे का सद्मा रूपा से बरदाश्ट नहीं होगा और वो बड़ी आसानी से तुम्हारा निशाना बन जाएगी अगर आपकी बार रूपा बच गई राजा साहब तो फिर तुर्जन नहीं बचेगा आओए दुम्हारा तुम्हारा तुम्हारा तुम्हार. वारूई भूले सुझा नाड़ नाते हैं, वारूप यूछक वरूआरा हुआ है यूशके टारूई ना-चाईना जा यूचा जाड़ ना-गूदा यूए िटमाने हुआ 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 है। कि अंट फ़िए को एक अचे अच्छ पाइड को अगवा कलिया गया है इस बात की भरक भी हर्दा की कानों तक नहीं पूंचने चाहिए क्योंकि दुर्जन ने चाया को मोहरा बनाया है ताकि हसीना को माद दे सके अगर वो यह नहीं जानता कि एक हाथ और भी है जो उसकी सारी बाजी को पलट कर रख देगा जगा सबीने कुट्टे छोटे मुझे यह पासरे अन्य स्वाइट क्या कहा? साइन बॉस्टोर्ड ऐसी गालियां दुर्जन को बहुत अच्छी लगती है अभी बताता हूँ हाहाहा हाहा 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 जगलीज चानवा मैं ते टुक्रे टुक्रे कर दूँगी यह ते वह खोद में जाँगी मैं छोड़ते मुझे तुक्रे तो हम करेंगे रानी पर जरा सबर करो हसीना तुम्हे बचाने के लिए आती ही होगी ननंद भावी की मुलाकात हो जाएगी तो टुक्रे भी हो जाएंगे तुम्हेंगे वैंगे उले की म सुपोफ पाल कि कि आई बादा पकाई जय को दोगा कौन हो तुम जिसे बर्सों से तेरे मन हुष छेरे की तलास थी मैं वो मंगल हूँ कमीने जिसके चोटे बाई सोम्नाथ को तुने अपनी दरिंदगी का शिकार बनाया था टाकु मंगल सिंग कुटे तुम दस साद्लियोंने मिलके मेरे निहत्य भाई को मारा था आज मैं तुझे अखेला दस साद्मियों की मोत बारूँगा बारूँगा हुँँँगा तुम थाजश पर्दाग पर्दाग पॉलिस ने तुम्हें चारों तरफ से गेर लिया है पेड़ बक्रियों का घेरा शेर को नहीं रोक सकता और फिर तुम पॉलिस वाले वारदात के बाद बंदू के तानते हो और साब के चले जाने के बाद लकीर पीड़ते हो मैं उन पुलिस वालों में से नहीं हूँ मैं सापों को लकीर छोड़ने लाइक छोड़ता ही नहीं अगर यकीन नाए तो एक कदम आगे बढ़ा कर देख लो गोलियों से भून ना दू तो मेरा नाम S.P. रंजीत सक्षेना नहीं मैं तुम्हें गोली का जवाब गोली से नहीं दे सकता क्योंकि तुम्हारी मोज से अगर किसी की आँख में एक भी आंसो आ गया तो मुसे बर्दास नहीं होगा लो संभाद आपने अमारत मेरे जीब मेरे जीब नहीं जायां ये क्या किया तुम्हें वो जनको भगाना भी एक जुर्म आख और एहसान करनेवालों पिर गोल चुराना का इंसाफ है ये तुम क्या चिह तुम क्या रही है इसमें ये फरिष्टा कॉन है? मंगल सिंग. सरदार, जाकु दुर्जन सिंग की खबर लेकर आया हूँ. क्या खबर लाये हो? वो पुलिस थाने में हाजर हो गया है, और उसे सेनेटर जेल में रखा गया है. बुझ दिल कहीं का, उसने मुझसे बचने के लिए पुलिस की शरण ली है, लेकिन जेल के सला के मेरे इंतकाम से ज्यादा मजबूत नहीं, उस सुवर के बच्चे को मैं वही गुच के मारूँगा. लेकि सर्दार कल सुवर पुलिस वाले उसे गौरियर जेल लेकर जाएंगे. परेकान, असीना को इस बात का पता नहीं चलना चाहिए. बेहतर सर्दार. ओहो, ये पीछ रास्ते में जनवर कहां चाह गए, गाड़ी को अवालदार, नीचे उतर के सब को उठाओ. कुमारे जनवरे, जी सर्दार, हटाओ जानवा है साथ, आदमी के जबान थोड़ी-थोड़ी समझते हैं. बक्वास बन करो, जल्दी-जल्दी हटाओ. चलो, हटाओ. हटाओ. तो खाट रहा है, जल्दी करो. हटाओ. हुआ है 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 जल पुत्ते है पहचानता है इस पुटी को पहचानता है सूर के बच्चे के यह पहीं जगाहे क्या तुन्हें मेरे बाई को बार आता हूँ यह मिटिया है जिस पर तुने उस निर्दोष का खुण बहाया था मुझे माप कर दो, मुझे माप कर रहा मंगल तुझे माफ करने का मुझे कोई अधिकाद नहीं है तुझे माफ करने वाला जहां है वही तुझे भेज रहा हूँ जा मागले उसे माफी सूवर के बच्चे कुछ कीजिये राजा साब जो लोग पुलिस के कबजे से छीन करके दुर्जन को ठिकाने लगा सकते है वो कुछ भी कर सकते है एक राशा है क्या हमारी मौत हमारी मौत कि इस हवेली में आग लगेगी अवेली चल कर राख हो जाएगी और उस-ई दो लशे मिलेंगी लेकिन वो दो लाशे हमारी नहीं होगी तो फिर किसकी होगी यालू हमारे दो हफादर नौकątनों की राम संग और वीर संग मान गए राजा साफ लेकिन हमें चोटी सी कुर्बानी देनी होगा आग क्या आपकी यह अंगूठी और मेरा यह नौ लखा हार इनको इनाम में देना होगा ताके लाश की शनाख के वक्त ये दोनों निशानिया हमारी मौत का ठोच सुबूत बन जाए राम सिंग वीर सिंग याओ जी सरकार भई राम सिंग वीर सिंग आज हम शिकार करने जा रहा हैं तुम दोनों ने हमारी बड़ी सिवा किये हम तुम्हारे काम से बहुत खुश हैं शाबाज हमारी तरफ से ये इनाम और दायालू मेरी तरफ से ये अंगूर्ठी बहुत बहुत धन्यवाद मालिक पहन लो सेवा के इनाम के साथ साथ अपनी वफादारी का इनाम भी लेते जाओ आमी हो ये जाम हो ये लुती तरौका और ये बहुत फिखसे ये लिए लेगों प्राजा एनाम परिला के साथ से ये लिए्विते हैं दाझ मैरी पूचा है एिरिवादा इनाम जड़ी हैं पुम्हारान प्सक्ट गया जाएमाल जाएम पूबान जो तूने मुझ से मेरी जिन्दगी का मकसद छीन लिया मेरे दुश्मन तुझ जलकर राक हो गये और मैं जीवन भर बदले की आग में सुलकती रहूं ऐसा नहीं होगा, ऐसा कभी नहीं होगा मेरी जिन्दगी का फैसला तू नहीं करेगी मा मैं खुद करूँगी और तेरे सामने करूँगी यह क्या पागलपना है? मुझे मत रोको मंगल, मैं अपनी जिन्दगी खतम करना चाहती हूं जिन्दगी खतम करना चाहती हूं? क्यों? राजा और लाला की मौत के बाद मेरे जीने का मकसद खतम हो गया जिस तरफ देखती हूं, नीलों लंबी तनहाई मूँ चड़ाती है तूर तूर तक अपना कोई नजर नहीं आता अगर गोर से देखो, तो बहुत करीब तुमें कोई अपना नजर आ जाएगा हाँ, सिन्दगी की सफर में मैं भी तुमारी तरह अकेला हूं अगर दो हकेले मिल जाएंगे, तो सफर आसान हो जाएगा हाँ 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 लुट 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 अरे ये नगर नगर है तासा पबल यार की नाजुक हसकेडियों में जक्री गई अरे ये नगर नगर है ताजा खबल यार की नाजुक हसकेडियों में जक्री गई जिसमें है डाली डाकू पिदा की वो डाकू हसेना सक्री गई हरे ये हरे ये ये हरे ये तब की नगर, नगरों का दो शिकार बन गई, चाजब की खुश्मन की, साजब की आर बन गई, गोगा। नगर, नगर, है ताजा ख़गर, त्यार की नादुक हत गड़ों में चक्री गई, जिसने है डाले धाखू, बिदा की बोडाकू, हसीना पत्री गई, का पत्री आरी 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 कातिल नजल कातिल अजा जो भी मिला जखमी हो दिलवालों के सरकार में कुछी उसे पकड़ना चका अज़से खीजी होगा हर अंजाम उसका क्या हो नजर नगए है ताजा खबर प्यार की नाजुक हस्तेरियों में जगड़ी गई जिसने है डाले लखो पिदक बड़ लखो अतीना पड़ी गई अरे नजर नगए है ताजा खबर प्यार की नाजुक हस्तेरियों में जगड़ी गई जिसने है डाले लखो पिदक बोड़ अतीना पड़ी गई अरे हरिया तू बड़ी मस्ती में हो रानी अपनी जवानी की थोड़ी सी सराब हमें भी पिला दो कांसी तुम्हारी बोतल खाली हो जाए गया चुपचाब ढकन खोल दे वरना तिरा सारा शराब खना खाली कर दूंगा कर जिन हातों को नाडा बानना नहीं आता था वह आज मुझे पर बंदुग चलाता है कल जिसके एक इसारे पर हम मौत से टकरा जाते हैं उसी ने हम पर गोलिया चलाई और वो भी एक दो टके की लोड़िया के खाला तुमार के बच्चे यह मंगल की इज़त है अरे तो तुम्हारी भी कौन सी इसके साथ साधी होगी यह संदार कुली हुई काई किस-किस के टोकरी में मुह माती फिरती है यह मलिकों भी क्या मलोग आज एग पुर्णा हिए जर के लुट्छbud एफ एग जुट कि अिर्थ तभ में ऑ कर दो एग पर एग तर अ जे आता हुआ है कि एग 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 गट्ट एग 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 ट ले एग एगब एगग सदर का शिकार करने वाले कभी कुट्टों का शिकार नहीं करते। इनकी सिंदगी पुख्षतों ये तो कुट्टों से भी गए गुजर रहें। बख्षतों सरुगार। तुम और के बच्चों तुम दोनों ने इस गिरों का नमक खाया है पर नमक खाला ली जाता ही नहीं इससे पहले कि मैं तुम दोने की बली चरा दू भाग जाएंसे भाग असीना जिस पतं की डोर किसी की हाथ में नहों उसे हर कोई लूटना चाहता चाचा वो कम सरदार हम कली हसीना चे शादी करेंगे मंगलो यस्तनोहरी रस्याम रजस्तू जनारदना ओ मंगलम स्वाहा अब फेरों के लिए खड़े हो जाईए पंडीजे शादी हम कर रहे हैं और फसीन आपको आ रहा है या पहले कभी कोई शादी नहीं करवाई शादियां तो बहुत करवाई हैं जज्मान पर बंदूक वाले की शादी पहली बार करवा रहा हूं पंडीजे हम डाको जरूर है मगर हिंदू है गोहत्या और रहमत्या को हम भी पाप समझते हैं आप बेफिकर होकर अपना काम कीजिए पहाड़े पुलिस यह पुलिस कहा से आगई यह रहों से कोई गयराजर तो नहीं है गयराजरी तो कोई भी लेंगे है जचा हरिया मेरे ज़र ख्याल दखना है इस विसाब तभी तुम्हें सूची सालिये पुलिस और कैसी ही सर्दार को खबर दू नए सर्दार को खबर बाद में करेंगे पहले इस पुलिस से तो नहीं पटले तूदर समाल ले लुक्त गृषत की कि अजांत अज़स आफने को किया अजीवित तुम्हारे बच्छने का कोई रास्ता नहीं Dh अपने आपको पुलिस के हवाले कर दो यस बे रंजीत तुम्हें अपने बेहन को दुलन्द के जोड़े में देखने का बड़ा हर्मान था न इसलिए बंदुकों को उपार लाए हो मंगल सेंग इस वक्त रुपा का भाई नहीं एस भी रंजीर सक्सेना जाकू हसीना को गिर्फतार करने आया है रंजीर सक्सेना तूद पीते बच्चे की तरद चांद को हासल करने जैसे हसीना को गिर्फतार करने की अपनी जिद छोड़ दो तुम जैसे आए हो वैसे ही लोट जाओ अगर अपनी और अपने आद्मियों की सलावती चाहती हो तो मंदिर से बाहर आ जाओ मैं भगवान के मंदिर को खून से नहीं रंगना चाहता अपने साथियों को मरवानी का इतना ही शौक है तो बोल दो उन्हें कि वो सब के साथ सा आपने साथ सा अपने आपने साथियों कि आपने साथियों कुछा अविवान का शौक है अपने ज़ल्दी करूँ अपने जवह गया ना असीना दूसे दार संभाल जल्दी कर दो उना जा ठो और अ कर दो बप्ना अ ढर फ़ा सिर अ पार्फ उना अ सिर लुड़ियर चलब और अ कि अच्छा इसमें साब हमारे अपने हद्वियों से के दिजी के फाइरिक बंद कर दे इसके बाद अगर हमारा एक प्याद भी मढ़ा तो मैं तुम में से किसी को जिन्दा नहीं छोड़ूंगा कि विजुए तो मैं तुममारा एक बंद किसा रुख जाओ चाहरे से सेहराठाओ कौन हो तुम लोग ये सब मेरे बच्चे हैं साहब इन्हें ये सब करने के लिए डाकूओं ने मजबूर कर दिया नाई गोलीन को नहीं लपना चे सुबर का बच्चा मंगल से गदारी करने चलाता करेम आड़े पहुंचा चला सिना इस इस इलाके के सब लोग अपना दुख सुक लेकर मंदिर के वज़ाए आपके दर्वाजे पर आते हैं भटके योई लोगों को सही रहाप चलने के सिक्षा आप नहीं देंगे तो और कौन देगा मुझे पूरा यकीन है कि वो आपकी मंगल बेटा मास्टर जी अरे आइश्मान भाब मंगल मैं तुम्हारी शादी पर नहीं आ सका इसलिए नहराज हो मुझ से बहु से नहीं मिलाओगे अजीना अजीना यह मास्टर जी है इनसे मैंने अक्षर नहीं अर्थ सिका है अखंड़सो भागवती भवा तुम्हारे सिंदूर पर कभी आच ना आए दूधो नहाओ पूतो फ़लो असीना मास्टर जी ने तुम्हें जोली भरकर आचे बाद दिये हैं संभाल कर रखना तुम भी मेरी जोली भर दो मंगल आज मैं गुरू दक्षिन मांगने आया आग्या दिजिये मास्टर जी एक लवे न तो दुरुणाचारे को अपना अंगुठा दिया था मैं आपकी चरणों में अपने सर की भेंट दे सकता हूं मुझे तुम्हारा सर नहीं सर की सलामती चाहिए मैं समझा नहीं मस्टर जी अपने आपको कानून के हवाले कर दो आत्मों समपन कर दो ताके बहु को दिये हुए मेरे आशिरवाद को फुलिस की कोई गोली चलनी न कर सके यह आप कह करो मस्टर जी अब बिकर जाए मगर मगर यह ना कहिए वह वक्त से पहले रात की गोद में मूझ चुपा ले रात की गोद में चुपा हुआ सूराज दूसरी सुबा फिर अपनी आनबान के साथ निकल आता है अपना नहीं तो अपनी बहु के बारे में सोचो इस बच्ची के भविषय के बारे में सोचो क्या दोगी इसे स्कूल की ड्रेस के वजाए जाकोओं की वर्दी किताबों के बदले में हाथ में बंदू पस्ते की जगा गले में गोलियों की पेटी कि नहीं है नहीं मैं अपनी बेटी को धाविश्य नहीं दूनwnी क梅मबाप अपनी संतान को ही दे सकते हो जो उनके पास होता है और ईकाफ की संतान को विराशत में या तो कुलिस की गोलिया या फांसी का फंदा जा हुए नहीं मास्टर जी हम अपती पहचान मिठा देंगे इस डाकुवां की परबरा को खत्म कर देंगे लेकिन गुड़ी पर आंचाने नहीं देंगे मास्टर जी मैं आत्मा समर्पन करने के लिए तैयार हूँ एु्छव व्रोर देंगे रुड़ी में हो आ सकता है पर देंगे रुड़ी रुड़ी के साटी के लिएodar सेंगी टीन के on वै के वीदे पर को ये सकता है चलो कि ँड़ु़े ब zig. सूभ देंगे नहीं अ用 फिवारी लिएर वीवश्वेश्य के मैं। आज हसीना बचने नहीं चाहिए राजा साहब चलिए टियाईजी साहब चलिए आर पहनाईए इन महान हस्तियों को और नार लगवाईए भारत पाता के इन सपूतों के आओ सीना आओ मंगल मंगल साथियों हम लोगों के साथ धोका किया गया है धेल लों सबको धोका तुम्हारे साथ नहीं हमारे साथ हुआ है रुक जाओ हसीना चाचा चाचा estásína को बा गला हसीना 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 अगल अगल रो मतासिना, बीहर की शेरनी की आखों में, हांसो शोभा नहीं देते, अगर तुम मुझे झोड़ गए मंगर, मैं, मैं किस के सहारे जीऊंगी? मुझे किस के सहारे छोड़े जा रहे हो? गुटी के सहारे, अब गुटी तुमँरा सहारा है, और तुम गुड़ी का सारा हो इस बेज जुबान का ख्याल रखना मुझे मोट का गम नहीं है सीना मेरे जिन्दगी का मकसद पूरा हो गया मैंने अपने भाई की मोट का बदला ले लिया बस इस बात का अपसूस है धोके से वार करने वाले पोलिस वालों से पदला नहीं ले सा मंगल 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 मैं सिंदूर की कीमत वसूल करने के लिए खून की नदियां बहा दूंगे टूंगे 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 लूनाया थूंगे लग टर शूंगे लूए अजियां आप लोगों को यह वर्दी पहने का कोई हक नहीं उतार दीजिए वर्दिया फेख दीजिए स्टार्स आज यह चीज़े फखर की नहीं चर्म की बाइस बन गई है जो पुलिस इस तरह हार कर चोड़ डाकव का होसला बढ़ा है वह कानून के मौफिस नहीं हो सकते अगर इसी तरह हर कदम पर पुलीस धोके का शिकार बनती गई तो चौरा होपर पुलीस वालों के बुद्ध ही रहे जाएंगे उन्हें देखने वाला कोई नहीं रहेगा ऐसा कभी होगा नहीं सर और अगर हुआ भी तो पुलिस के बुद्ध भी इस देश की हिवाज़त करें यह माना सर कि अपने दौर में हर डाकु ने तहलका मचाया लेकिन अंजाम में पुलिस की गोली का इश्कार हुआ भले ही वह मांद सिंग हो सुल्दान डाकू हो अमरितलाल हो या पुतलीबाई हो मारे तो सब पुलिस की गोली से ही तो कह मैं यह समझू कि डाकू हसी नहीं किवाब की यहने एस पे सकसेना की पहन है सर यस आई मीडिट सर पहन भाई का ये रिष्टा मेरे सर पर इल्जाम बन किया है अब मैं इस इल्जाम को थोकरी रहूंगा हसीना एस पी रण्जीत सकसैना तुमसे मिलना चाहता है अकेले और खाली हाथ भेंट कहा होगी फूटी कोटी कल सूभे ठीक है लेकिन इन पुलिस वालों का कोई बरोसा नहीं इसमें कोई चाल भी हो सकती है पाले रंजीत सक्सेने सर्फ एस पे ही नहीं मेरा भाई भी है मैं जाओंगी लेकिन हसीना सरकार ने आज तक कोई ऐसी गोली नहीं बनाई जो हसीना का सीना चीर सके हसीना जाएगी आईये श्रीमती मंगल उर्फ रूपा सक्सेना उर्फ चंबल की रानी उर्फ पुलिस की दुश्मन उर्फ टाक वसीना मेरा एक और नाम भी है शायद आप भूल रहे हैं याद है आप प्यार से मुझे बिली कहते थे भाईया आंधी की शकल में बस्तिया उजार देने वाली खतरनाग जाको हसीना मेरी बहन रूपा नहीं हो सकती आज तक मैंने किसी मासूब का खून नहीं किया और जिनका खून करूंगी वो भी मासून नहीं होंगे जिनको मैंने मारा है या मारूंगी समाज के उन गंद कीड़ों के लिए सिर्फ एक ही सजा है सजाए मौत तुम कौन होती हो किसी को सजा कि अधिकार दिया था किस अधालत ने नर्व सिंग और प्रलाद के बाप को मारने का अधिकार दिया था बुराई के खिलाफ अच्छाए का ये धर्मिद आखरी दम तक चलता रहेगा भया ये तुम नहीं तुम्हारा पागलपन बोल रहा है रुपा वरना इन आउतारों के सि दिल बंद कर दो वरना पुलिस की गोली तो मारे सीने को चीवती हुई बहार निकल जाएगी और खुन से लटपत तुम्हारी लाश किसी जवराय पर पड़ी होगी किस पुलीस की बात कर रहे हो भाईया उस पुलीस की किसी की दी हुई वर्दी पहन कर दूसरों की इशारो की तरह मसल दिया और उनकी लाशों को चिल कवों की खुराक बनाकर जंगल में छोड़ दिया चंद पुलीस वालों को मार कर तुम क्या समझती हो तुमने पूरी पुलीस की दागत को खतम कर दी मात दे दी यह तुम्हारी भूल है बहकूफी है खाकी वर्दी में लिप नहीं और नहीं पुलीस की जाट से है मेरी दुश्मनी उन मकार आफिसरों से हैं जिन्होंने मेरे सुहाग के सूरज को निगल लिया और मेरे तमाम जिंदगे को कभी न खतम होने वाले अमावस की रात बना कर छोड़ दिया मैं ऐसे किसी आदमी को नहीं छोड़ूंगी भा रूपा रूपा नहीं हसीना कहो तांख हसीना और हसीन हजो कहती करके दिखाती है तो रूपा तुम भी एक बात सुनलो आज के बाद इसमी सकसिना की बंदूट में जो भी गुली होगी उसपर एक ही नाम लिखाओगा तांख हसीना जय हैंदय जय भावानी हो उम फौिर लूय हुए गला लप म ardना है तू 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 जिंदा हूँ लेकिन पुलीस वालों ने तेरी लाश भी जंगल से बरामत कर ली थी गाउवालों ने उसकी शनाफ भी की थी कॉन गाउवाले लाला राजा राणा और ठेकेदा hara राणा और ठेकेदा hara को तो मैंने ठिकाने लगा लिया लेकिन वो दो कमीने लाला और राजा अपनी ही मौत मर गए मैंने उसी ना मुझेंदा है उन्दोन ने तेरा स्वाफ चीना था क्या कहा? गुद्धी? हसीना सब तयार हैं, तुम्हारे इंतजार कर रहे हैं ठीक है चाचा मैं भी तयार हूँ चाचा, मैं गुद्धी को तुम्हारे हवाले किये जा रही हूँ इसका ख्याल रखना तुम चिंता मत करो हसीना जब तक रहमत अल्ला की जिसम में खून और जबान पर अल्ला का नाम है गुद्धी का कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता अज़ बाल रखना जबेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें सुम चिंता वाल ठी हो Aah रत्स rकर भाल के फिरुऊगा जधी vendors Risgyptar कि अधिना तुझे खून खरवे करने का इतना शाख है तो इसका फैसला भी हो जाएगा पीछे मुलका देख जाचा हो अधिनी कुटी है हाँ तेरी कुटी भी हमारे खब्से में है पहले अपने चाचा का क्रिया करम तो पूरा कर लेने दे जगा हाथीना आप जरा उधर भी देख हाथीना ये बच्ची अब तक जिन्दा है अपने आपको फॉरान हमारे हवाले कर दो वरना हम इसका क्रिया करम भी कर देंगे नए रुख जाओ राजा मैं आ रही हूं अपनी बंदूख फैर दे हषीना दों टो नहे नही जाएगा करेक तूम प्राइब है हुरूएब है हाथीना तूम तूम तुटो है मैं तूक्टो नहें बंड़ा है तुम गुड़ी का ख्यालत ना हूँ पाक काई, कुटी किना कि जला हूँ किसा कयुआ सुआ Columbus सुआनोग। झाल झाल पहाडियों में चुपे होंगे कुट्थे कोली चलाओ और भीडोगे पड़ाई जर्ण सकाहरे गुपे को ऑचार्ण भाइब में जार्ण खितान खितान बुपे खिति दो प्रोल्ड़ी बड़िरे नहार प्रोलाई से में फ्रोलागे अरी घ्राण खाल जिए कई बुझा है कुए पालाओ कि नवा में डुलुड़म कि आखजयदकуляр sportONG को सुझा के डु़ आप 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 तो वो तो मौत का नाटक था एसपी साब हसीना से बचने के लिए गबराई ये मत ये में बैठी आईए क्या बात है सर ये दोजवन बहुत सिर्यस है अगर आपकी इजाज़त हो तो इन्हें आपके जीप में डालकर पासवाले केम्प में ले जाए ठीक है इनको राजसाब को पुलिसमें में ले जाओ जायाली इस पिसा हमने हमें मौत के मुझसे मचा लिया पलट के देख कुते मौत तो तेरे साथ साथ चल रही है कमीने, हरामी, गुलाब से इंकल्ला, पांच दोन दोनो कुत्तों को गाड़ी के साथ नहीं हो सीना, नहीं हाँ लेकिन तुम इस लायक नहीं हो कि तुम पर ये सोने की गोलियां जाया की जाए तुम्हे तुम्हे वो मौत दूंगी जिससे देखकर यम्राज भी काम उठेगा गुलाब सिंग, सर्दार, ठकेल दो इस गाड़ी को खाय के अंदर, ताके इनके गंदे शरीर टुकड़े टुकड़े हो जाएं, जिनने भूके गिद भी खाने से इंकार कर दें नए ! नए ! मैं!! बगाओ ! आए ! आए ! पाओ ! पतीना! गुटी! लोग जाओ असीना! बना गोली मारदूंगा! गुटी! गुटी! गुटा! गुटा! वही हुआ! जो मैं नहीं करना चाता था! मेरे पास वक्त नहीं है भाया! मेरी एक ही खौईश है तुम से इस देशुबान बच्ची को समाल लेना मैं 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 से तुम्हारे हवाले केचा रुपा? चोटी मा चोटी मा तुम बोलती क्यों नहीं? तुम पहले क्या थी और अब क्या हो गई तुम पहले क्या थी और अब क्या हो गई पहले क्या थी और अब क्या हो गई तुम पहले क्या थी और अब क्या थी और अब क्या हो गई तुम पहले क्या थी और अब क्या थी और अब क्या थी और अब क्या हो गई